दोस्तो बड़ी खबर परमानु उर्जा आयोग से आ रही है। दोस्तो आपको बता दे कि परमानु उर्जा आयोग के पुर्व अध्यक्ष सिरी कुमार बनरजी का 23 मई 2020 को दिल का दोड़ा पढ़ने से निधनों गया। दोस्तो अधिकारियों ने बताये कि सिरी कुमार बनरजी पिछले महीने ही कुरोना से ठीक हो गये थे। आपको बता दे कि वे 70 वर्ज के थे। वे साल 2012 में परमानु उर्जा आयोग के अध्यक्ष और परमानु उर्जा विभाग के सचिब पद से सेवा निर्वित हुए इसके अलाव आपको बता दे कि परधान मंत्री नरेन मोदी ने परमानु उर्जा आयोग के पुर्व अध्यक्ष सिरी कुमार बनरजी को सरधांजली दी है। उन्होंने ट्वीट कर अपना दुख प्रकट किया है। परधान मंत्री मोदी ने बनरजी के निधन पर सोग व् कहा कि वह एक उत्क्रिष्ट सनरचक एवं संस्था निर्माता भी थे। उन्होंने आगे लिखा है कि सिरी कुमार बनरजी को भारतिये बिज्ञान छेतर में उनके अग्रणी योगदान के लिए हमेशा याद किया जाएगा। खास तोड़ पर परमानु उर्जा एवं धात धातु विज्ञान के छेतर में वे एक उत्क्रिष्ट सनरचक एवं संस्था निर्माता भी थे। उनके निधन से बेहत दुखी हूं। उनके पडिवार के प्रती संबेदना ओम सांती। वह आपको बता दे कि स्री कुमार बनरजी साल 2010 तक 6 साल के लिए भावा प्रमानु अनुसंधान केंद्र के निदेशक भी रहे थे। आयाटी खड़कपुर के धातु विज्ञान इंजिनियर बनरजी बीटेक की डिग्री लेने के बाद भावा प्रमानु अनुसंधान केंद्र से जुरे थे और इस प्रमुख बैज्ञानिक संस्थान के निर्देशक पद तक पहुंचे थे। श्री कुमार बनरजी का काम भौतिक धातु विज्ञान और धातु विज्ञान पर अधारित था। उन्हें कई पुरुसकारों से भी नवाजा गया था। उन्हें अपने केरियर में साल 2005 में पद्म सिरी और साल 1989 में सांती स्वरूप भटनाकर पुरु एक्टरों में इस्तमान होने वाले दाव ट्यूम में इस्तमान होने वाली फेबरिकेशन सेड्डिूल के विकास का अधार तैयार करने का स्रे भी जाता है। बनरजी कई इन्वर्सिटीज और दुनिया के अनेक स्रिच्छन संस्थानों में अतिती प्रोफेसर भी रह चुक प्रोफेसर रह प्रोफेसर थेखान रह जारे भी जाता है।